इंडी गटबंदन के लोग बहें अपने बच्चों के लिए आरक्षन की बश्था कर रहे हैं सभाविक रुपसुद की प्रात्मिक्ता केवल और केवल परिवार है 2005 के पहले महिलाएं निकलने से ड़ती थी गोली बम और बंदूक के बल पर बूत कब्जा करने काम कौन करता था ये रोहिन अचार्या जी को साथ नहीं ध्यान में हो कि जिस तरीके से पारिवारी कारक्षन की पार्टिया इंडी गटबंदन का मूल आधार है तो सभावी के रुप से उनकी प्रात्मिक्ता केवल और केवल परिवार है तो जब परिवार प्रात्मिक्ता रहेगा 150 पतिशत जो आबादी है जो रोल मौडल बना हुआ है और बिहार तो खास करके रोल मौडल है महिलाओं के सब्सक्तिकरन के मामले में इसकी सुरुवात हम लोगों ने किया तो इन लोगों से उमीद क्या किया सकता है इंडी गठबंदन के लोग भै अपने बच्चों के लिए आरक्षन की प्वस्था कर रहे हैं लेकिन आरक्षन का विशय इसलिए चिल्लाते हैं कि अपने पाप को छिपाना चाहते हैं और अप क्या दरनिये मलिकार जुन खड़ गे तो पाटी के राष्ट्री अध्यक्ष है हम उनसे अनुरोध करेंगे क्या दरनिये स्वर्गिये पधान मंत्री इंद्रा गांधी जी द्वारा गरीबी हटाओ का नारा क्या गरीबी हटाओ का नारा का पुरा अनुपालन हो गया प्रिस्क को अपने गिरेवान में जाकना चाहिए और राजनीत वैकल्पिक आधार पर करना चाहिए बहुत के जश्वी यादो बोल रहे हैं कि एक करूर रोजगार देंगे आप बोल रहे हैं तीस लाक तो कौन जूट बोल रहा है कौन असत्य बोल रहा है यह तो प्रथम प्रमान है कि आपके बीच में कहीं ताल मेल नहीं है ना रोजगार के सवाल पर न सीट में न नीती में अब इस संबंध में तो जेपी नडगा साहिब को ही पूरी जानकारी होगी तकि इतना तय है कि आम आदमी पार्टी ने लोक तंत्र जो लोक लाज की मुनियार पर चलत है और जिस तरीके से सराब के मामले में अरविंद के जिरिवाल हो आप पार्टी हो मनी सिसौदिया हो पूरी पार्टी के जो विमिन कुनवे के लोग के खिलाफ कारवाई हुए और जिस तरीके का साक्षब तक जनता के बीच मीडिया ने परशारित किया है उससे तो यह चुनाव आयोग के द्वारा निर्धारित आदर्स आचार संगिता यह साफ कहता है अध्याई 4 के 42 के 17 मा नंबर पर और अध्याई 5 के 8 के 11 में भाई कोई उस निर्वाचन छित्र का मद्दाता नहीं है जिसके पास सरकारी अंग्रक्षक है भोला यादो पूर विधायक किस कैपिसिटी से घूम रहे थे यह तो सीधे तोर पर उलंगन है और हम उमीद करते कि चुनाव आयोग को और रिटर्निंग अफसर को यह गंभीरता से लेना चाहिए आखिर मद्दान केंदर तक कैसे पहुंचे बोला यादो किसने यह अधिकार उनको दिया जब चुनाव आय कारिटिक सिपास अला रहे तो इसका मतलब तो साफ है ना कि उनमाद भड़काना यह राष्ट्य जनता दल की कारीनिती है हमारी उम्मीद है कि सामाजिक समरस्ता कायम रहे लेकि चुनाव आयोग भोला यादव के खिलाफ कारवाई सुनिश्चित करे तो जैस्वी यादो ज 70 क्या हैं नरियन्द मूदी करमवीर हैं उन्होंने 10 साल इस देश की सेवा की जब प्रहानमंत्री जी आब्दा की घडिय सेवा कर रहे थे उस समय आप घर में सोई थे जब करोना वैकसिन का फ्री बट रह था लोगों को करोना quelques के रूप में लोग काम कर रहे थे उसमें आप और आपकी पार्टी के लोग सोई हुए थे इसके इतर भाजपा काय करता वेरियस बनकर काम कर रहे थे आप जो कह रहे हैं कि हम बहुत हमारे कारण अरे मोदी तो सरक पर हैं ही जमीनी नेता हैं वो हवाबाज नेता नहीं है कि किवल हवाई ज से चलेंगा मचली खाएंगे मोदी जी नौरात्रा में नौरों दिन उपवास पर रते हैं पानी पर आपकी छमता का है आप तो जवानी में बुरहापा का बिमारी ले आए हैं इसलिए नरेंद मोदी के कद को कंपेर करने के लाइक भी आप नहीं है और जहां तक आपको लगता है कि राजनिती बहुत असान है और रोजगार की बात करते हैं सबसे पहले तो इस पर जवाब देना चाहिए कि जो रेलवे में नौकरी देने के नापर आपने युवाओं को भठागा उसका पैसे का हिसाब कहां से आएगा कि वह चासिटेट कौन है आप और आपका परिवार क्यों रेलवे के जो जॉब फर जमीन घोटाने में आरोपित है कि यह नहीं द्यान में आ रहा है क्या और 17 महीने में नौकरी की बात पूरा 15 साल यहां पर बिहार के युव को पलायन के लिए मजबूर किया वियार के युवाओं को सिक्षा से मरहुम किया लोग सिक्षा के लिए दर भठकते रहे गए बाहर जाना परावन को और आप यह बात कर रहे हैं सरम नहीं आता आपको आज 17 महीने में नितीज कुमार का और भाजपा का किया हुआ का मोहर ल आपने इस राज जी को जंगल राज दिया आपने अपरादियों को सनक्षन दिया वियार में जब अपरादी अपराद करता था तो आपके आवास से इसको सनक्षन मिलता था यह है आपके बारे में प्रिष्ट भूमी मलिक अर्जिन खरगे ने कहा है कि प्रधान मंत्री मोदी श्रीव जूट बोलते हैं जूट का प्रचार करते हैं और बस प्रचार महीं लगे रहते हैं जूटे वादे करते हैं ठेक है ना वैस्जंता देखी रही है ना जिस नियन मोदी जी ने बदाशन मंत्री अन्योजना को अस्सी करोर परिवारों को दिया घहन जूता अज इस देश में रोर इंफ्राइक्ट्रक्ट्ट्रुंध जिस पर लोग चल रहे हैं खाली बिहार में लाग करोर के सरक्ष पर काम चल रहे हैं जुटा वी से जी कितने बड़े खिलोना है वो सब कोई को पता है कि कॉंगनेस उनको किस प्रकार से खिलोने के रूप में यूज कर रही है लेकिन मैं बहुत स्पष्ट हूं कि मैं अध्यक जी आपको मैं चुनौती देता हूं आप पार्टी के राच्ट्री अध्यक्षानल कोंगनेस के पाए और जब भी इनकी सरकार रही तो नारी परिशान हो जाईगी प्रधान मंत्री मोधी ने कहा है देखिए यह तो बाते दिखी है ना इस राजी में आप अगर बिहार की तुलना देखे तो 2005 के पहले महिलाएं निकलने से डरती थी और महिलाएं इस डर में घर में रहती थी कि कहीं मेरा बेटा और मेरे हस्बेन अगर बाहर गया तो सुरक्षित लोटेंगे कि नहीं लोटेंगे आज महिलाएं तेजी से निकल का काम कर रही है अंतर तो साफ है आज हमारे नितिश कमार की सरकार में लर्कियों को साइकिल दिया गया कि वह अपनी सिच्छा के लेक्या निकलती तो कभ घर आएंगी कि नहीं आएंगी यह डर होता था आज हमारी बेहने अलग अलग च्छेत्रों में आगे बर रही हैं कई अच्छे चाह वह सेना से लेकरों एर क्राफ्ट चलाने से लेकर हो बड़े बड़े कंपर्णी में जाने से हो हर जग महिला आग अब देखिए ये लोग तो आधा बेल वाले हैं कुछ जेल वाले हैं ये सब को मालूम है कि 2024 में गर नरेन मुरी दुबारा आ गए तो ये भश्चाचारियों को कोई राहत नहीं मिलने वाली है और यही कारण है कि कोट के दरवाजे पे इनको लगतार चोट पर रही है फिर भ कोट में आपको क्यों नहीं ब्यल मिल रहा है यानी देश के सबसे वरी कह सकते हैं एक ने आउफ्य प्रकृया में वहां भी आपको अगर दिख रहा हो तो कहीं नगें आपको चाहिए कि अब उसके बाद भी आप बड़ी बाद़े बड़े बयान भी बरते हैं सर् ये लोग वो लोग हैं जिते हैं तो ध्यान भ прекu कान हो गया कंटा का जीते तो पाप किये हैं, काला धने कठा किये हैं, तो जेल जाना पड़ेगा, इसके लिए चाहिए जितनी आप सफाई देते रहिए, और जितना आरूप लगाने जिल लगाते रहिए, भातिय अंता पार्टी और केंद्रिय नित्यूत नरेंद मुदी की सरकार को कोई फरक नहीं पड़ करकी मौत भी हो जाती है, एक क्रिटिकल कंडिशन में है, लगातारी आरूप लगाया जा रहा है कि बीजेपी के द्वारा इस तरीके के काम किये गया थे, भूट कैप्चर किया गया था, और रहनी अचार ने सीथे ये कहा कि राजीब परताफोडी हार के दर से इस तरीके क देखिए, बहुत स्पष्ट है कि ये बूत कबजा और बूत लूटना, ये सब्दावली जो है, ये किसके पिष्ट भूमी से आती है, और किसके संसकार से आती है, ये सब को पता है, दोजाब पांच के पहले का जो बिहार था, उसको किस प्रकार से यहां के चुनाओं को ल लोग थे, ये उस समय ये कारा हरकते वही लोग करते थे, वो तो सभाग मनाईए कि एलेक्शन कमिशन ने टाइट करना सुरू किया, और टी एन सेसन का समय आया, तब से ये चीजे कुरू किये, और कहीं न कहीं जो भी राजसरकारे रहीं, लोगों ने कडाई से इसको लाग लिके से कोई भी काम किया हो, तो चाहे कोई भी बेखती होगा, उसको बक्षा नहीं जाएगा, बीजेपी की यूएसपी यही रही है, न हम किसी को फसाते हैं, न किसी को बचाते हैं, लेकिन बहुत सपच्ट है, ये फिर से बूत लूटने का कबजा करने का जो खेल, कायकरता ने मेरे साथ बत्तमी जी की गाली गलोच किया और कहा कि तुम यहां क्यों आई हैं? प्यार के विचार के साथ काम करके बढ़े हैं, पियाहर और देश की संस्कृति से पले बढ़े हैं, आपर आधिके संस्कृति में नहीं पले बढ़े हैं. मन्दे की सुरक्षा में चूप भी यह इस तरीके के घटना बढ़िए? जिस प्रकार से उक्साने का और जिस प्रकार से ये विशे तो आना चाहिए ना कि भोला या दो किस रूप से बूतों के अंदर जा रहे थे किस कैपासिटी में जा रहे थे ये विशे तो आना चाहिए ना एक तो दूसरे जिले के हैं आप पूर विधायक रहे हुए हैं आप चुनाओं में प्रत्यासी अगर मैं हूँ तभी मैं बूत के अंदर जा सकता हूं इन क्या खेल खेला जा रहा था किसी ने देखा नहीं है क्या कि फिर से बूत लूटने का भोला यादो जी और बाकी लोगों का लालू के इसारे पर चल रहा था तेजस्वी के इसारे पर चल लगना चाहिए था इस दोहीं सीटों तक क्यों सिमित्थ हो गया फंदर सीटे हैं जो आप लालू परिबार का जोड़ी एक तब लग सकते हैं